prashnmala 3.2, इसमें हम देखेंगे bhinnon का गुणनफल। ओके, तो देखिए बहुत सरल तरीके से बताएंगे, अंत तक की वीडियो देखेंगे क्योंकि बहुत मेहनत लगती है दोस्तों। सवाल नंबर एक का ग है छः गुणे तीन बटे पाँच, छः गुणे तीन बटे पाँच। सबसे पहले आपको एक बात ध्यान देना, जिस भिन्न का कोई हर नहीं होता वहाँ हमको एक मान लेना है, तो छः बटे एक कर दिया जैसे यहाँ हमने किया। फिर सिंपली अंश का अंश से गुणा करना है और हर का हर से, तो छः गुणे तीन करेंगे तो छः त्रिक अठारह और पाँच एकम पाँच करेंगे तो पाँच, अट्ठारह बटे पाँच इसका आंसर हो जाएगा। क्लियर? वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिए online tution क्लासेज के लिए, ठीक है। इसका अंगा नंबर क्वेश्चन देखें, पाँच बटे सात गुणे एक सही तीन बटे पाँच, ध्यान से देखें, गुणे दो बटे तीन, ठीक है, इनका गुणा करना है। तो सबसे पहले हमें छोटे छोटे पार्ट में इसको क्या करना है, बना लेना है। पाँच बटे सात, ठीक है, हमने कर दिया। एक सही तीन बटे पाँच को इसी रूप में लाना है, तो पाँच एकम पाँच और कितना हो जाएगा, पाँच एकम पाँच प्लस तीन बराबर हो जाएगा आठ बटे पाँच, ये देखिए, ठीक है। इसके बाद देखिए गुणे दो बटे तीन, अब बराबर हो गया। अब देखना है कि कोई संख्या एक दूसरे को काटती है, जो विभक्त करने का तरीका होता है वो हमेशा क्रॉस चेकिंग तिरछा होता है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर है पाँच बटे सात, पाँच से पाँच विभक्त हो गया, ठीक। इसके बाद और देखेंगे तो कोई संख्या यहाँ कोई डिवाइड नहीं हो रही। फिर देखिए अंश में क्या बचा, आठ गुणे दो, तो आठ दूनी सोलह। इसके बाद देखिए सात गुणे तीन करेंगे इक्कीस हो जाएगा, तो आंसर आपको क्या मिल गया, सोलह बटे इक्कीस, यही आपका आंसर हो गया। तो सिंपली आप गुणा कर सकते हैं। क्लियर, बहुत सरल है। पहले का घा नंबर देखें, दो बटे पाँच का चार बटे पाँच, का का मतलब होता है हमेशा गुणा। सवाल में कहीं भी का हो तो उसका मतलब प्यारे दोस्तों क्या है, गुणा, ठीक। तो हमने क्या किया, दो बटे पाँच गुणे चार बटे पाँच। अब बस सिंपली आपको देखना है कोई संख्या एक दूसरे को नहीं काटती है, सिंपली अंश अंश का गुणा कर देते हैं। दो गुणे चार बराबर दो चौको आठ और पाँच गुणे पाँच बराबर पाँच पच्चे पच्चीस, आंसर आ गया आठ बचे पच्चीस। ओके, है ना बिल्कुल इजी। तो इस तरह प्रश्न आपको एग्जाम में नहीं छोड़ना। इसके बाद देखिए सवाल नंबर दो की ओर बढ़ते हैं। वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, ठीक। सवाल नंबर दो के का की बात करें तो देखिए सिंपली है तीन सही एक बटे आठ गुणे चार सही दो बटे पाँच, है ना। तो हमें क्या करना है, सबसे पहले इसको भिन्न में बदल लेना है। तो क्या करेंगे, तीन सही एक बटे आठ मतलब आठ गुणे तीन, है ना, प्लस एक, तो आठ त्रिक चौबीस, एक पच्चीस, तो हो जाएगा पच्चीस बटे आठ, है ना, जैसे कि आप देख पा रहे हो। इसको इसको बदलेंगे, पाँच चौको बीस प्लस दो करेंगे बाईस बटे पाँच हो गया। इतना समझ गए, बहुत सरल है, इतना तो आपको करना होगा। तो फिर देखिए अब हम देखेंगे पच्चीस से पाँच विभक्त होता है, पाँच पंजे पच्चीस, तो पाँच आ गया। इसी प्रकार देखेंगे तो बाईस और आठ भी दो से कट जाएंगे, दो चौको आठ, है ना, और ग्यारह दूनी बाईस। अब इसके बाद कोई संख्या नहीं कटती है, तो देखिए पाँच गुणे ग्यारह करेंगे तो पचपन हो जाएगा, और यहाँ सिर्फ चार बचेगा और यहाँ एक है, चार गुणे एक करेंगे तो चार हो जाएगा। तो पचपन बटे चार को हम किस रूप में लिखेंगे, सवाल जिस रूप में होगा उसी रूप में आंसर देंगे। ये मिश्रित रूप में है तो आंसर भी हमें मिश्रित रूप में देना है। तो पचपन बटे चार में क्या करेंगे, चार से पचपन में भाग दे देंगे तो कितना हो जाएगा, देखिए चार एकम चार, एक बार जाएगा, इसके बाद एक बचेगा बन जाएगा पंद्रह, चार तीन बारह, बचेगा तीन, तो आंसर क्या आ गया तेरह सही तीन बटे चार, है ना, तेरह सही तीन बटे चार इसका राइट आंसर। क्लियर। बाकी आप वीडियो को पॉज करके चेक कर पाएंगे, वीडियो अंत तक देखिए ज़्यादा से ज़्यादा फायदे लेने के लिए। देखिए सवाल नंबर घा की बात करते हैं, तीन बटे आठ का, तीन बटे आठ का दस सही दो बटे तीन, है ना। तो यहाँ का का मतलब हमने क्या बताया, गुणा, तो हम कह सकते हैं यहाँ गुणा लगा सकते हैं। तो देखिए हमने वही किया, इसको मेन भिन्न में बदल देते हैं, दस तिहाई तीस प्लस दो करेंगे तो बत्तीस बटे तीन हो जाएगा, है ना। ये देखिए बत्तीस बटे तीन मान लिखने के बाद हमें संख्या को विभक्त करना है, तो हमने क्या किया, इस आठ से बत्तीस को विभक्त किया, चार बार गया, आठ चौको बत्तीस। इसके बाद इस चार से हमने इस आठ को विभक्त किया, चार दूनी आठ, ठीक। इसके बाद इस तीन को इस तीन को विभक्त कर दिया, पूरा पूरा कट गया। अब यहाँ देखेंगे तो कोई संख्या एक दूसरे को विभाजित नहीं करती, तो यहाँ देखिए अंश में सिर्फ बचा हुआ तीन और यहाँ हर में बचा मात्र दो, तो आंसर क्या होगा तीन बटे दो इज राइट आंसर, ठीक, बिल्कुल ईजी। इसके बाद देखिए सवाल नंबर तीन की ओर बढ़ते हैं, स्किप नहीं करिएगा। जी यहाँ पर देख सकते हैं सवाल नंबर तीन का घ है, चालीस मीटर का दो सही चार बटे आठ कितना होगा। चालीस मीटर का दो सही चार बटे आठ, तो हमने क्या कहा, का का मतलब क्या होता है गुणा, तो सिंपली कर दिया। इसके बाद इसको हम बिल्कुल सिंपल कर लेते हैं, आठ दूनी सोलह प्लस चार बीस बटे आठ हो गया। यहाँ देखेंगे तो आठ चालीस को पूर्णतया काट देगा, है ना, तो आठ पंजे चालीस। अब देखिए कोई संख्या नहीं कटती है, तो बीस गुणे पाँच करेंगे, बीस पंचे सौ, क्वेश्चन है आपका मीटर में, तो ये आंसर हो गया सौ मीटर, ठीक। इसके बाद देखिए सवाल नंबर गा, छत्तीस किग्रा का दो बटे चार का का मतलब गुणे। अब सिंपली सवाल सॉल्व है, विभक्त कर देते हैं, चार न्याय छत्तीस, तो नौ गुणे दो करेंगे तो अट्ठारह इसका आंसर हो जाएगा, नौ दूनी अठारह, ठीक है। तो वीडियो को वॉच करें, चेक कर लें, तो बहुत ईजी क्वेश्चन है, आप समझ सकते हो। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है, राधा के पास सौ रुपये थे, उसने इसमें स्टेशनरी में तीन बटे चार भाग। अब दोस्तों इस तरह के प्रश्न को बहुत आसानी से कर सकते हैं। ये पूछ रहा उसने कितने रुपए टोटल खर्च किए, तो सवाल क्या है, आपके पास सौ रुपए हैं, आपने स्टेशनरी में तीन बटे चार भाग खर्च कर दिया, मीन्स सौ का तीन बटे चार, तो का आया ना, तो सौ का तीन बटे चार मीन्स सौ गुणे तीन बटे चार, है ना। तो देखिए सौ का तीन बटे चार हमने निकाला, तो चार से सौ को काटेंगे तो चार दूनी आठ, बचेगा दो, बन जाएगा बीस, चार पंजे बीस, तो ये हो जाएगा पच्चीस चौको सौ, है ना। इसके बाद देखिए पच्चीस गुणे तीन करेंगे तो ये बन जाएगा पचहत्तर, तीन पचे पंद्रह और तीन दूनी छः एक सात, तो उसने कुल मिला के स्टेशनरी में सौ में से पचहत्तर रुपये खर्च कर दिए और पच्चीस रुपये शेष बचे। प्रश्न पूछा गया कितना खर्च किया, तो पचहत्तर रुपये आपका आंसर हो जाएगा। क्लियर। सवाल नंबर सात देखें, गाय का दूध जो कि पंद्रह सही एक बटे दो, एक बटे दो मतलब आधा और पंद्रह, तो कितना हुआ साढ़े पंद्रह रुपये प्रति लीटर है। एक लीटर की कीमत कितनी है, साढ़े पंद्रह रुपये। तो कहता है ऐसे तीन सही एक बटे चार लीटर दूध की कीमत कितनी होगी। तो आप समझ गए होंगे, एक लीटर कीमत आपको दी गई है, अब ऐसे तीन सही एक बटे चार लीटर दूध की कीमत कितनी होगी, तो सिंपली आप गुणा कर देंगे, है ना। तो देखिए सबसे पहले आपको इसको बेसिक रूप में कन्वर्ट करना है, भिन्न के रूप में। तो क्या करते हैं, पंद्रह दूनी तीस और प्लस एक, इकतीस बटे दो हो जाएगा, है ना। तो इकतीस बटे दो रुपये प्रति लीटर है दूध की कीमत। हर लीटर की कीमत कितना है, इकतीस बटे दो रुपये। तो कहता है तीन सही एक बटे चार को हमने कन्वर्ट किया, चार तीन बारह प्लस एक बटे आया तेरह बटे चार लीटर दूध की कीमत कितनी होगी। तो हमें क्या करना है, तेरह बटे चार का गुणा कर देना है इकतीस बटे दो से। तो हमने गुणा किया तो सिंपली कोई संख्या विभाजित नहीं करती है, तो हमने तेरह गुणे इकतीस किया तो मान मिला चार सौ तीन और चार दूनी आठ, तो चार सौ तीन बटे आठ मिला रुपए। अब हमें इसको मिश्रित भिन्न के रूप में लिखना है, तो हम क्या करेंगे, चार सौ तीन में भाग देंगे आठ से। तो देखिए आठ से चार सौ तीन में भाग दिया, चालीस है तो आठ पंजे चालीस पूरा पूरा विभक्त हो गया। फिर तीन को उतारा लिया गया तब भी भाग नहीं गया तो जीरो लग जाएगा, तो कितना बचा पचास सही, पचास सही तीन बटे आठ, मीन्स उसके तीन सही एक बटे चार लीटर कीमत कितना होगा, पचास रुपये तीन बटे आठ, है ना। यही आपका आंसर हो जाएगा। ठीक दोस्तों, ये प्रश्नमाला हमने बहुत ही बेसिक तरीके से और सरल तरीके से आपको बताई। वीडियो कैसा लगा कमेंट जरूर करें और अपने जो साथ पढ़ने वाले दोस्तों को है ये वीडियो जरूर शेयर करके उनको बता दें कि online tution classes GKeducation में चल रही हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।